Hi dear friends, welcome welcome back our YouTube channel Madhvi's world. और बताइए कैसे हैं आप लोग? I really hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं <clears throat> आउटसाइड क्लीनिंग करने वाली हूँ। और देखो कैसे हाँ, मतलब गोबर यहाँ पे कर दिए हैं गाय लोगों ने, और कितना ज़्यादा मैसी, कितना ज़्यादा गंदा दिख रहा है बाहर का नज़ारा, आप लोग देख ही सकते हैं। तो इसे मैं सबसे पहले तो हाथ से उठा दूँगी इस तरीके से, क्योंकि गोबर ना गीला है तो इससे क्या है, पैर अगर लग जाएंगे तो फिसल के गिरने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो मैं सोची कि चलो इसे साफ़ कर ही देती हूँ। तो यहाँ पे मैं इस गोबर को ना आ, ये देखो इस तरीके से दीवार में, और ये मेरा दीवार नहीं है, सामने घर वाले का दीवार है, तो मैं उसी में मतलब इसको इसी तरीके से रोटी बना दे रही हूँ। रोटी इन the sense छेना बोलते हैं हमारे छत्तीसगढ़ में इसको। सूख जाएगा तो इसको कोई भी मतलब यूज़ कर लेगा, ऐसा है, क्योंकि मैं तो चूल्हा नहीं जलाती हूँ तो मैं मेरा मतलब यूज़ नहीं होगा ये। लेकिन मैंने सोचा कि इसको कहीं इधर उधर फेंकने से अच्छा है कि मैं इसे ऐसे दीवार में चिपका दूँ, क्योंकि सूख जाएगा तो इसको कोई ना कोई यूज़ कर ही लेगा। और फिर उसके बाद मैं धो लूँगी हाथ, और हाथ धोने के बाद फिर मैं नीचे को अच्छे से पानी से साफ़ कर लूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदा तो दिख ही रहा है गाइस, और साथ ही साथ गिरने की संभावना जो है ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है बरसात में, आ, क्योंकि कीचड़ बहुत ज़्यादा रहता है और स्लिप हो जाता है पैर। तो अभी तो मतलब दो तीन दिनों से बरसात नहीं हुई है तो थोड़ा सा मौसम ठीक है। और ये टाइम है साढ़े सात पौने पौने आठ बजे का टाइम है ये। आ, मैं आ, मतलब मेरा जो काम है, घर का काम है, झाड़ू पोछा नहाना धोना, वो सारा हो चुका था। तो मैंने सोचा कि चलो आउटडोर को भी मैं क्लीनिंग कर देती हूँ। और यहाँ पे मैं ना, मेरी सिस्टर जो है ना अदिति, जो शूटिंग करती है मोस्टली, वो नहीं थी, तो मैंने उसके भाई को बोला था शूटिंग करने के लिए। तो वो बहुत छोटा बच्चा है मतलब अभी, तो कैमरा जो है उससे बहुत ज़्यादा हिल जाता है गाइस। तो आप लोग प्लीज़ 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 से इग्नोर करिएगा, क्योंकि बच्चे ने शूट किया है तो उतना अच्छा से अच्छे से मतलब शूट नहीं हो पाया है। शूट तो ठीक ही ठाक हुआ है, लेकिन कई कई जगह जो है ना बहुत ज़्यादा हिला है कैमरा, तो उसको प्लीज़ आप लोग इग्नोर करिएगा। तो यहाँ पे देखो मैंने इस तरीके का झाड़ू लिया है, जिसको हम लोग जनरली बोलते हैं खरेटा या खरेरा झाड़ू, उसको मतलब मैंने लिया है। और इसी तरीके से फिर मैं पानी डालते इसको साफ़ करते जाऊंगी। और बरसात का सीज़न है गाइस, नहीं तो विदाउट सीज़न मैं इसको लीपती हूँ गोबर से, आप लोग को मैंने दिखाया भी है वीडियो में। जैसे ही दिवाली का त्यौहार शुरू होने वाला रहता है या उससे एक महीने पहले जो है वो आंगन की लिपाई पुताई जो है वो स्टार्ट हो जाता है गाँव में, तो मैं भी वैसे ही करती हूँ। लेकिन अभी बरसात का दिन है तो मैं बिल्कुल भी लिपाई पुताई का काम नहीं करती हूँ। जो भी गंदगी है उसको सीधे मैं पानी से धो देती हूँ। और नाली को भी देखो आप, नाली में कितने सा, सारे गंदगी तो है ही, नाली है तो रहेगा ही, लेकिन झिल्लियाँ भी जो है वो वहीं पे इकट्ठी हो गई है, किसी ने फेंक दिया है तो कहीं से उड़ के आ गई है। तो ये जब काम मेरा ख़त्म हो जाएगा उसके बाद फिर मैं आ, नाली का काम भी करूँगी। और मतलब घर के सामने है यार तो मतलब ऐसा नहीं है कि साफ़ सफाई नहीं ध्यान देनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। मतलब मैं भी पहले ध्यान नहीं देती थी, लेकिन मच्छरों का आतंक इतना ज़्यादा बढ़ चुका है ना कि मेरा ध्यान अब इस तरफ चला ही जाता है और अब मैं इसे साफ़ कर देती हूँ। और क्योंकि जहाँ पे आप रह रहे हो ना, वहाँ पे साफ़ सफाई तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं भी पहले नहीं करती थी, लेकिन जब से मच्छरों का आतंक बढ़ा है तो मेरा ध्यान खुद ब खुद इस गंदगी की तरफ जाता है और मैं इसे अब क्लीन करती हूँ ताकि कम से कम यहाँ पे गंदगी ना हो, बीमारियाँ ज़्यादा ना पनपे। तो मैं वही कोशिश कर रही हूँ कि चलो ये सारा कुछ तो कम से कम मैं साफ़ कर ही सकती हूँ। और यहाँ पे फिर मैं इसी तरीके से पानी से इसे साफ़ कर लूँगी, धो लूँगी। और सुबह का टाइम है गाइस, तो उतना ज़्यादा आवागमन नहीं है यहाँ पे, आप देख ही सकते हो माहौल शांत लग रहा है। और हमेशा मैं ना शांत माहौल का ही वेट करते रहती हूँ, क्योंकि बाहर साइड वीडियो बनाना है तो फिर काम अच्छे से नहीं हो पाता है अगर चार लोग इकट्ठे होकर देखते रहें तो। तो मैं यही कोशिश करती हूँ, या तो मैं दोपहर में वीडियो बना लेती हूँ या सुबह मॉर्निंग टाइम, क्योंकि उतना ज़्यादा फिर आना जाना नहीं रहता है लोगों का, इसीलिए। तो यहाँ पे मेरी आलमोस्ट जो धुलाई वाली काम थी, मतलब काम था सॉरी, वो ख़त्म हो चुका है इस तरीके से देखो। और ये साफ़ सुथरा लग रहा है अब जो हमारी गली है, मेरे घर के सामने का जो आंगन है वो साफ़ हो चुका है। अब उसके बाद फिर मैं नाली है और आपको दिख रहा होगा कि वहाँ पे जो यहाँ देखो वो गड्ढा हुआ है सीढ़ी के पास, आप लोग को दिख रहा होगा बहुत बड़ा गड्ढा है वहाँ पे और कितना ज़्यादा पानी वहाँ पे भरा हुआ है। आप देख सकते हो कि वहाँ पे मतलब गिरने की संभावना कितनी ज़्यादा है और वहाँ पे मच्छर कितने ज़्यादा होंगे आप अंदाज़ा लगा सकते हो। तो उसका भी मैं काम करने वाली हूँ, जस्ट ये मेरा काम ख़त्म हो जाएगा गाइस, उसके बाद फिर वहाँ का काम भी मैं <clears throat> मतलब शुरू कर दूँगी। तो आप लोग वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, motivational वीडियो है। जिन लोग नहीं करते हैं सारा चीज़ उन लोगों को मैं बोलूँगी कि करनी चाहिए भाई, जहाँ पे आप रहते हो अपने आसपास को, अपनी सोसाइटी को साफ़ सुथरा तो रखना ही चाहिए। तो यहाँ पे देखो मैंने गोबर को अच्छे से धो लिया है और यहाँ पे सारा कुछ जो है वो साफ़ हो चुका है। और चलिए अब चलते हैं अगले काम की तरफ। तो ये देखो यहाँ पे जो गड्ढा मैंने दिखाया था आपको मॉर्निंग के टाइम, और अभी बज रहे हैं दोपहर के दो। तो यहाँ पे जो बगल वाला घर है ना, वहाँ पे खप खपरा बोलते हैं इसको, आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट करके बताइएगा। उन्होंने ये जो खपरा है उसको ला के डाला है, क्योंकि यहाँ पे गड्ढा था, मैंने आपको दिखाया था, और पानी भी भरा था। तो यहाँ पे उस, उसने ये ला के डाल दिया है। तो मैं इसे बराबर कर दूँगी, क्योंकि ये खपरैल जो है ना उससे पैर मतलब पैर में चुभ सकता है, तो गाड़ियाँ वगैरह भी आते जाते रहती हैं। तो मैं इसे तो सबसे पहले बराबर कर लूँगी, थोड़ा सा ठोक ठाक के इसको मैं, क्योंकि ये बहुत बड़ा बड़ा है तो इसको मैं बराबर कर लूँगी। और दोपहर के एकदम से दो बजे मैं ये काम कर रही हूँ, क्योंकि यही टाइम रहता है कि जब मैं वीडियो बना पाऊँ, अगर बाहर में कुछ शूट करना है तो। और यहाँ पे मैंने <clears throat> इसे पैर से और ये जो हमारा फावड़ा है, रापा है, उससे मैं बराबर कर लूँगी इस तरीके से।
ताकि चलने में उतनी दिक्कत ना हो, क्योंकि ये वाला जो गेट आपको दिख रहा है ना सीढ़ी के पास, उधर से हम लोग का कभी कभार मतलब आना जाना हो जाता है। वैसे मोस्टली हम लोग अपने दरवाजे से ही निकलते हैं, बट कभी कभी इधर से भी आना हो जाता है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक बहुत बड़ा पत्थर आ गया था और कुछ झिल्लियाँ भी थी नाली में, जिससे पानी जो है वो रुक गया था। आप लोग देख रहे हैं, साफ साफ दिख रहा होगा आप लोगों को। तो यहाँ पे जो है ना वो पानी जो है वो रुक गया था, तो मैंने सोचा कि चलो साथ ही साथ इसको भी मैं कर देती हूँ, इसको भी मैं निकाल देती हूँ। तो ये मैंने निकाल दिया है। उसके बाद देखो यहाँ पे कुछ नाली में चला गया था, उसको मैं हाथ से ही <clears throat> ऊपर से निकाल ले रही हूँ। और इधर भी झिल्लियाँ वगैरह हैं गाइस, उसको भी मैं इसी तरीके से फावड़े से निकाल लूँगी। ईंट है, झिल्ली है, <clears throat> सारा कुछ नाली में चला जाता है। और कई लोग तो होते हैं कि नाली में ही सारा कुछ फेंक देते हैं, तो इससे क्या है, पानी जमा हो जाता है, बहता नहीं है, फिर वहाँ पे गंदगी बीमारियाँ तो पनपेंगी ही, आप लोग समझ सकते हो। तो ऐसा है हमारा माहौल का नज़ारा, आप लोग देख ही सकते हैं। उसके बाद ना आप लोगों को मैंने दिखाया था पिछली वीडियो में, मैंने वहाँ का कचरा यहाँ पे ला के रखा था कि कोई कचरा वाला आएगा भाई और इसको लेके जाएगा, लेकिन मजाल तो कोई कचरा वाला दिखाई दे। मैंने आज मतलब उस दिन के बाद से मैंने अभी तक उससे पहले मतलब मैंने देखा ही नहीं है किसी कचरे वाले को, पता नहीं कब आते हैं कब जाते हैं, कुछ दिखाई ही नहीं देता है। और मैं सोची कि चलो अब मैं इसे यहाँ पे बीच में मैंने रख दिया था, तो मैंने सोचा कि चलो उस दिन तो काम पूरा नहीं हो पाया, मैं आज ही ये काम पूरा कर लेती हूँ। तो यहाँ जो कचरा मैंने रखा था उस दिन ना छोड़ा था, उसको मैं वो लास्ट वाले कोने पे रख दूँगी, क्योंकि यहाँ सामने पे गेट है गाइस, आप लोग देख ही सकते हैं, उधर से आना जाना लगा रहता है बाकी लोगों का। तो मैंने सोचा कि नहीं, मुझे ये अब साइड में ही कर देनी चाहिए। मैंने इसको इसलिए छोड़ा था क्योंकि कचरा वाला आएगा तो लेके चला जाएगा करके, लेकिन मेरी ये गलतफहमी थी, वो अभी तक नहीं आए हैं और ले जाना तो बहुत दूर की बात है। तो मैंने सोचा कि चलो इसको भी मैं ठिकाने लगा ही देती हूँ। और इसी तरीके से फिर मैं फावड़े से इसे खींचते हुए जो है किनारे पे लगा दूँगी, ताकि यहाँ पर थोड़ी सी सफाई हो जाए। और यहाँ पे मैं पेटीकोट नाइटी जो है वो ऊपर कर ले रही हूँ, क्योंकि थोड़ा सा अगर आप ऐसी जगह में काम कर रहे हो तो कपड़ा जो है वो मतलब करना ही पड़ता है, ये सारा कुछ काम करने में जो है वो कंफर्टेबल होता है। तो हम महिलाएँ जो है ना ये वो ये सब करती ही हैं, तो इसको कई लोग जो है वो गलत वे में लेते हैं, तो प्लीज़ आप लोग गलत वे में मत, बिल्कुल भी मत लीजिए गाइस। ये आ, काम करने का एक अंदाज़ रहता है जो मोस्टली हर महिला जो है वो करती ही है, ताकि कपड़े वगैरह जो है वो गंदे ना हों। तो यहाँ पे फिर देखो सारे कचरों को मैंने साइड में मतलब किनारे में लगा दिया है इस तरीके से। अब वो पता नहीं उसको कब लेके जाएगा। और उसके बाद फिर मैं देख रही हूँ नाली में और कहीं पे झिल्ली वगैरह तो नहीं है, उसको भी मैं निकाल दूँगी इस तरीके से। ये देखो इस तरीके से मैं निकाल दूँगी। <laughs> और ना ये काम करते करते मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं ही कचरा वाली बन गई हूँ, हाँ, लेकिन कोई नहीं, सफाई करने में कोई दिक्कत नहीं है। और इस तरीके से जो भी झिल्लियाँ वगैरह है, पन्नी वगैरह पड़ा हुआ है, वो सारा कुछ मैं निकाल दूँगी।
और यहाँ पे देख सकते हो आप कैसे मतलब नाली में बीच बीच में झिल्लियाँ वगैरह फेंक दिए गए हैं, उसको मैं फिर निकाल रही हूँ क्योंकि फिर पानी रुक जाता है ना तो इसको निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है। और अब हमारे मोहल्ले में ना गाइस ये सब करने वाला कोई नहीं है। एक तो जो चाची है सामने वाली वो करती है और दूसरे में मैं करती हूँ तो ज़रूरी है साफ़ सफाई। तो वीडियो कैसा लगा गाइस मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। आज का वीडियो मैं वहीं पे करती हूँ एंड कैसा लगा ज़रूर से बताइएगा। चलिए फिर रखती हूँ मैं वीडियो का एंड। Bye bye.